अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बनाने जाएँगे चिकन कीमे के रोल्स। ये रमज़ान के लिए मैं आपको रेसिपी बताऊंगी। कीमा और प्याज डाल के बनाते हैं, बहुत ही मज़े के बनते हैं और ज़रा यूनिक और डिफरेंट सा टेस्ट है। ख़ुद भी खाएं और बाकियों में भी बांटें ताकि आपकी भी रोज़े मज़े से गुज़रें और बाकी भी इसका लुत्फ़ उठाएँ। तो चलें शुरू करते हैं। अब सबसे पहले आप गर्म ऑयल में चॉप हुए हुए चार प्याज ले लें, बारीक साइज़ से चॉप करना है और हल्का सा इसे सौते करके इसके अंदर एक किलो चिकन का कीमा डाल दें। इस तरह से आपने इसको मिक्स कर लेना है ताकि इसके लम्स ना बने। अब इसमें जाएगा एक चम्मच नमक, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच आपने चिली फ्लेक्स डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। अब मैं इसको यहाँ तक ही मसालों में रखूँगी, मैं इसको बहुत ज़्यादा मसालों में कवर करके तो इसका फ्लेवर बिल्कुल और तरह का नहीं बनाऊँगी, इसी से ही इसका बहुत ही परफेक्ट फ्लेवर बन जाए। अब एक बोल में दो चम्मच मैदा ले लूँगी और उसके अंदर पानी डालूँगी। इसकी कंसिस्टेंसी थिक सी होनी चाहिए, ये हमें रोल को बाइंड करने के लिए काम आएगा। अब मैं आपको रोल बनाना सिखा देती हूँ। कुछ इस तरह से आपने एक बिल्कुल साइड पे इसको फिल करना शुरू करना है, फिर साइडों से बंद करते हुए दरमियान से दबा के आप इसे रोल कर लें और एंड पे आपने इसकी ये मैदे की जो पेस्ट है ये लगा के तो इसको फोल्ड करके अब इस सूरत में आप इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। फ्रीज़ करके आप एक से डेढ़ महीने तक के लिए इसको रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। बहुत ही आसान है, आप पहले से ही तैयारी कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। मैं रोल्स को डीप फ्राई नहीं करती क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा ऑयल नहीं पसंद, तो मैं इसे चारों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। बहुत ही मज़े के रोल्स तैयार हैं। कभी भी आपने बैटर इतना ज़्यादा नहीं डाल देना कि आपको ऐसा लगे कि आप खाली बैटर ही खा रहे हैं, तो हमेशा थोड़ा थोड़ा डाला करें। इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे भी बताएं कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।